हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वणकम एंड दिवाली। अब मुझे उम्मीद है कि सबकी बहुत अच्छे ढंग से बीत गई होगी और अभी दो तीन दिन और गहमा गहमी रहेगी, लेकिन इसी बीच मैं लेकर आया हूँ आपके लिए गुड न्यूज़ और मेरे लिए गुड न्यूज़। मेरे लिए जो गुड न्यूज़ है वो आपके लिए भी गुड न्यूज़ बन सकती है और बहुत सारे लोगों के लिए बन चुकी होगी, ठीक है। लेकिन पहले इंडिया की गुड न्यूज़ ये है कि केसेस बहुत कम हो गए हैं, 860 केसेस आए हैं और बाईस हज़ार के पास एक्टिव केसेस हैं, सिर्फ एक डेथ हुई है। शायद छुट्टियों की वजह से टेस्ट वगैरह भी नहीं हो रहा, वैसे भी अब लोग टेस्ट करा नहीं रहे, अब सब मान चुके हैं कि एक आम फ्लू वायरस बन के रह गया कोविड, तो टेस्टों की माँ का ना की साग का। <laughs> सही बोला, बिल्कुल बिल्कुल सही बोला डॉक्टर कालरा। आ, मेरे गले में देख रहे हो आज, दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये क्या है मालूम है? ये स्टेथोस्कोप है लिटमन कंपनी का, जो कि माना जाता है एक सबसे बढ़िया क्वालिटी का और सबसे महँगा स्टेथोस्कोप। किसने दिया मालूम है मुझे? आपने कभी मुझे ये डाले हुए नहीं देखा होगा, क्योंकि मैं बहुत सस्ता वाला और चीप एंड बेस्ट यूज़ करता था, जो जो करीब एक हज़ार रुपये के आसपास आता था। और ये दिया मेरी बेटी ने मुझे गिफ्ट करा है। अब आप सोचोगे कि उसने गिफ्ट क्यों किया, क्योंकि वो डॉक्टर है तो उसने मुझे दे दिया, अब उसको इसकी ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है, ये एक राज की बात है और ये मैं बताऊंगा बाद में। <laughs> तो उसने मुझे गिफ्ट कर दिया कि पापा आप यूज़ करो। तो एक खुशखबरी तो ये है कि मुझे लिटमैन मिल गया है ना। मेरा सपना होता था, लेकिन मैं कंजूस बहुत हूँ <laughs> इस मामले में, या लापरवाही कह लो, क्योंकि मैं बहुत लापरवाह हूँ तो मैं चीज़ें गुम जाती हैं मेरे से, तो मैं इसीलिए इतना महंगा स्टेथोस्कोप खरीदता नहीं था। और एनीवेज ये तो छोटी सी गुड न्यूज़ है, लेकिन आज मैं बताने जा रहा हूँ एक बड़ी गुड न्यूज़। बड़ी गुड न्यूज़ ये है कि आज जो मैं चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे लोग मैंने देखा कि जब नहीं ठीक होते, क्रोनिक डिजीज डिटेक्ट होती हैं या कुछ ऐसा होता है, बॉडी नहीं काम कर रही है, तो वो क्या करते हैं, आजकल एक नया फैशन शुरू हो गया डिटॉक्स होने का। बड़े सारे सेंटर बन गए डिटॉक्स होने के लिए, है ना। कोई हरिद्वार जा रहा है, कोई बेंगलोर जा रहा है, कोई कहीं जा रहा है, कोई हरियाणा जा रहा है डिटॉक्स होने के लिए। वहाँ पे पाँच सात हफ्ता, दस दिन, पंद्रह दिन रखा जाता है उनको, पचास हज़ार से लेके लाख डेढ़ लाख रुपए तक उनसे लिया जाता है। ये तो मैं आम पैसे बता रहा हूँ। और उसमें आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट होते हैं, अनीमा दिया जाता है, ये होता है, वो होता है, डाइट करेक्शन होता है, बहुत कुछ होता है और इंसान को फ़ायदा भी होता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, फ़ायदा हो तभी तक होता है जब तक वो लोग वहाँ पे रहते हैं और थोड़े दिन तक और उनको ठीक अच्छा लगता है, लेकिन धीरे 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 वो फिर वहीं पहुँच जाते हैं जहाँ से वो शुरू हुए थे। फिर उनकी बॉडी में वैसी चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं। आज मैं यही बताऊँगा selfdetoxselfdetox मतलब अपनी बॉडी का शुद्धिकरण अपने आप कैसे करें, और मैंने भी किया है। मैं आज आपको बताता हूँ कि मैंने हालाँकि हिंट दिया था कि मुझे एक प्रॉब्लम डायग्नोस हुई है, हालाँकि मैं अभी भी उसके बारे में नहीं बताऊँगा आपको जब तक मैं उसको ठीक नहीं कर लूँगा, ये मेरा दावा और छोटी मोटी प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी खासी प्रॉब्लम है। अ, सिंपल लोगों को लग रहा है कि मेरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, ये ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आ, मुझे लगा कि नवनीत अब वक्त आ चुका है कि आ, सारे काम छोड़ के पहले अपने ऊपर ध्यान दे, क्योंकि इस कोविड में कहीं ना कहीं मुझे लगता है ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम बढ़ी ही है, क्योंकि हम लोग घर बैठे रहे और खाना पीना बदल गया, एक्टिविटीज़ कम हो गई, उसकी वजह से हम कहीं ना कहीं बीमारियों का शिकार ज़्यादा हुए। तो तो मैंने अब मैं उस प्रॉब्लम के बारे में तो आपको बाद में बताऊँगा जब मैं उसको कुछ करके दिखाऊँगा तीन महीने के बाद। लेकिन जैसा कि मैं आपको पहले अपने वीडियोस में बता चुका हूँ कि मुझे क्रॉनिक फटीग सिंड्रोम नाम की एक बीमारी थी जिसमें मुझे थकान रहती थी और एंग्जाइटी स्ट्रेस भी काफ़ी रहा लाइफ में, बहुत सारी प्रॉब्लम रही है मेरे साथ मेरे प्रोफेशन को लेके और बहुत पंगे हुए हैं मेरे जब मैं एमडी कर रहा था तो उसके बाद मैं काफ़ी स्ट्रेस में रहता था, डिप्रेस रहता था, एंग्जाइटी का शिकार था, दवाइयाँ भी खानी पड़ती थी, नींद की नहीं आती थी, बड़ी सारी प्रॉब्लम थी। और काम चल रहा था, धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होता गया, डाइट चेंज करी, सब कुछ चेंज किया और काफ़ी चीज़ें चेंज भी हुई। लेकिन पिछले दो तीन सालों में मुझे लगता है कि इस कोविड के चक्कर में इतने यूट्यूब में मुझे कहीं ना कहीं बीमारियों की तरफ धकेला, मेरा वेट बढ़ गया। काफ़ी लोग मुझे बोलते थे सर आपका वेट बढ़ गया, तो नो डाउट वेट तो बढ़ा ही था, लेकिन वेट के साथ मुझे कुछ और गिफ्ट भी मिले। लेकिन अब मेरे सामने चैलेंज यही है और था और है कि इसको मैं कैसे रिवर्स करूँ। ठीक है, आज मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आज की डेट में मैं कोई मेडिसिन नहीं खा रहा हूँ, मैं फैक्ट बता रहा हूँ, सच बता रहा हूँ आपको। चाहे वो एंग्जाइटी की मेडिसिन थी, चाहे वो, और मेरी पल्स भी फास्ट हो जाती थी, साइनस टैकीकार्डिया था मुझे, मेरी पल्स काफ़ी फास्ट हो जाती थी, 130 140 तक चली जाती थी, उसकी मेडिसिन भी बंद हो चुकी है। वो मेडिसिन बंद हो गई, एंग्जाइटी की मेडिसिन बंद हो गई, हर तरह की मेडिसिन बंद है। इस समय कोई मेडिसिन मैं नहीं खा रहा हूँ। कैसे किया मैंने ये सब? बहुत सिंपल सा है, कुछ भी ऐसा नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मुझे लोगों ने बताया कि सर आप डिटॉक्स करा लो, आप वहाँ चले जाओ, ये कर लो, वो कर लो। मैंने कहा फिर उसके बाद अभी तो मैं, और लोगों को ये लगता है कि हम एक गिलास, अच्छा मैं बड़े सारे वीडियोस देखता हूँ, एक गिलास ये जूस पी लें आपका लीवर सौ साल काम करेगा, ये कर लें आप सौ साल तक जियोगे, और ये दो पत्ती खा लें आपका ये हो जाएगा। भाई ऐसा है, जब तक ये पत्तियाँ, ये पौधे, ये फलाना, ये ढिमका, वो सब ठीक है, वो कर दो, लेकिन जब तक आप अपने लाइफस्टाइल को ठीक नहीं करोगे कुछ भी नहीं होने वाला, कुछ नहीं चेंज होगा, घंटा चेंज नहीं होने वाला, मैं आपको बता दूँ। तो लाइफस्टाइल में क्या है, दो ही चीज़ें हैं। क्या? डाइट, एक्सरसाइज और स्ट्रेस मैनेजमेंट, बस। तो मैंने ये तीनों का मैनेजमेंट किया। मैंने सुबह वॉक शुरू करी और धीरे धीरे मैं बढ़ाता गया। अब मैं एक घंटा वॉक पे आ चुका हूँ। करीब छः किलो वज़न कम कर चुका हूँ एक महीने के अंदर। एक महीना नहीं तो बीस दिनों में मैंने करीब चार या पाँच किलो वज़न तो कम करा है, मुझे ऐसा लगता है। चार से पाँच किलो मेरा वज़न हुआ है, लेकिन टोटल एक महीने में लगाऊँ तो छः किलो के आसपास शायद मेरा वज़न कम हो चुका है। और जब मैंने ये चीज़ नोट करी कि इतना अच्छा वॉक करने के बाद कैसा फील होता है, जो चीज़ मैं इतने सालों से नहीं कर पा रहा था, मैं मेरा भी यही कहो कि मेरी गलती थी कि मैं अपने लाइफस्टाइल को अपनी इतनी बिज़ी शेड्यूल में शायद कहीं ना कहीं मैंने अपनी हेल्थ को इग्नोर किया था। लेकिन मुझे लगा कि ये वक्त आ चुका है आ, सब चीज़ें छोड़ दे नवनीत, पहले अपनी हेल्थ बाकी सब बाद में, चाहे वो यूट्यूब है या कुछ भी है। तो एक घंटा वॉक करता हूँ सुबह, उसके बाद मेरी बॉडी में जो चेंजेस आए हैं मैं सच बता रहा हूँ, बहुत चेंजेस आए हैं। और मैं बैलेंस डाइट लेता हूँ और डाइट की मैंने कैलोरीज कम करी, थोड़ा सा इंटरमिटेंट फास्टिंग करी, मैं एक बजे से पहले कुछ नहीं खाता हूँ, और फ्रूट सैलेड खाता हूँ, नट्स खाता हूँ, ये सब खाता हूँ। और वीट कम करा है, बंद नहीं किया, वीट कम करा है। एक टाइम का वीट मैंने गेहूँ बंद करी है, मैं सुबह के टाइम पे अवॉइड करता हूँ। हालाँकि बहुत सारे लोग सुबह के टाइम पे खाते हैं तो शाम को अवॉइड करते हैं, वो आपकी इच्छा है। मुझे रात को कम खाऊंगा तो नींद नहीं आएगी, तो मैं प्रॉपर रात को खाना खाता हूँ। लेकिन डाइट चेंज करी, एक्सरसाइज में मैं जिम नहीं जाता हूँ क्योंकि मुझे जिम सूट नहीं करता है, बहुत हैवी एक्सरसाइज मैं कर नहीं पाता, तो मुझे लगा कि वॉक से बेस्ट कुछ नहीं है। तो मैंने धीरे धीरे वॉक पहले 20 मिनट करी, फिर 30 मिनट, आज मैं एक घंटा वॉक करता हूँ। लेकिन जो बॉडी में बदलाव आते हैं वॉक करने के बाद, वो मैं आपको बताऊँ मेरी बॉडी में क्या, मुझे क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन भी रहता था, वो ठीक हो गया। टाइम ऐसा सेट हुआ है बॉडी का कि मैं सच बता रहा हूँ, मैं सिर्फ छः घंटे, पहले मैं आठ आठ घंटे सोता था तो मेरे में एनर्जी नहीं होती थी, आज मैं छः घंटे सोता हूँ, ऑटोमेटिकली आपकी सुई उतने बजे खुल जाती है आँख। आप खुद करके देख लेना, आपकी आँख उतने बजे अपने आप खुल जाएगी जैसा आप करोगे। ग्यारह बजे सो गए तो छह घंटे की नींद के बाद अपने आप खुल जाएगी। तो ये बॉडी की अपने आप चेंजेस आने शुरू होते हैं, ये आप खुद नोट करोगे कि बॉडी में कुछ चेंजेस आ रहे हैं। तो वॉक, डाइट और स्ट्रेस मैनेजमेंट, तो थोड़ा सा योगा मेडिटेशन। मैं आप लोगों से बोलूँगा कि आप जो ये डिटॉक्स के चक्रों में पड़ते हो कि मैं ये डिटॉक्स कर लूँ, वो कर लूँ, जड़ी बूटियाँ ठीक हैं अपनी जगह, आप खाओ, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं कुछ, पर मुझे लगता है कि yoga, meditation, diet, exercise, walk, ये चीज़ें एक ऐसी हैं, और स्ट्रेस मैनेजमेंट नो डाउट कि कितना आप शांत रहें, अपने वो काम अवॉइड करें जिसमें आपको स्ट्रेस होता है या कम से कम करें उन चीज़ों को।
तो मैं यही करता हूँ और मैंने जब मुझे लगा कि मुझे यूट्यूब पहले खुशी देता था, अब थोड़ा स्ट्रेस देना शुरू कर दिया तो मैं यूट्यूब से मैंने थोड़ा सा अपने आप को मुक्त करा। मैंने कहा छोड़ो, ये गुड न्यूज़ का वीडियो मैं सुबह सुबह जो डालता था इतनी जल्दी, उसकी वजह से मुझे मेरी मुझे बहुत जल्दी आना पड़ता था, मैं वॉक नहीं कर पा रहा था। तो मैंने सारी चीज़ें छोड़ के अपनी हेल्थ पे ध्यान दिया। आज मुझे बहुत खुशी है, हालाँकि जो प्रॉब्लम मुझे डिटेक्ट हुई वो तो मैं अभी नहीं बताऊँगा और वो तीन महीने के बाद मैं दोबारा टेस्ट करा के देखूँगा, तब पता चलेगा कि मैंने उसको रिवर्स करा या नहीं करा। तभी आपके सामने आऊँगा उस प्रॉब्लम को सामने लेकर। लेकिन मैं आप लोगों से बोलूँगा कि बहुत सारी और सिर्फ बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जो लाइफस्टाइल को ठीक करके ठीक की जा सकती है। कोई बड़े तुर्रम खां ये रॉकेट साइंस नहीं है। पहले जो नीम हकीम होते थे वो आपकी पल्स को पकड़ के बता देते थे और हमेशा बोलते थे कि पेट साफ तो सब कुछ साफ। तो ये जो चीज़ें हैं ना, पेट साफ तो सब कुछ साफ, लोगों को लगता है कि कॉन्स्टिपेशन एक बीमारी है। जी हाँ बीमारी है, लेकिन हमारी अपनी बनाई हुई है या फिर हमारी बॉडी में कुछ ऐसे चेंजेस होते हैं कि हर एक की बॉडी अलग अलग होती है। तो मुझे ऐसा लगता है, मैं कॉन्स्टिपेशन को मान के चलता हूँ ज़्यादातर केस में कि एक स्लो मेटाबॉलिज्म की वजह से होता है, poor metabolism, poor blood circulation की वजह से। उसको ठीक कैसे करना है? अब एक तरीका तो है कि दवाइयाँ खा लें कॉन्स्टिपेशन के लिए, दूसरा है कि अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करो। तो मैंने हाई फाइबर डाइट शुरू करी और एक घंटा वॉक शुरू करी, पानी में पीता हूँ तीन चार लीटर, तो अपने आप ठीक हो गया, कुछ करना ही नहीं पड़ा, किसी दवाई की जरूरत नहीं पड़ी। तो आपको मैं यही बोलूँगा, मैं हम पिछली बार भी मैंने बोला था कि आधा घंटा वॉक मेरे कहने से शुरू करो, तो अब मैं सभी पेशेंट को बोलता हूँ कि आधा घंटा वॉक मेरे कहने से शुरू करो। हालाँकि पहले उनको पहले भी बोलता था, लेकिन वो पता लगे कि खुद नहीं करता था। तो लेकिन बहुत ज़रूरी है ये सब अपनी लाइफस्टाइल को ठीक करना। और लोगों को लगता है कि मैं वैसे पेशेंट को तो मैं सबको बताता था, खुद नहीं करता था, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मैं यही बोलूँगा कि यार अगर तुम चाहते हो कि डॉक्टर से दूरी बना के रखो, अगर आप चाहते हो कि मेडिसिन ना ज़्यादा खानी पड़े, या आप चाहते हो कि कुछ मेडिसिन मेरी बंद हो जाए, तो आपको अपने लाइफस्टाइल पे ध्यान देना पड़ेगा। ये डिटॉक्स कराने जो आप धक्के खा रहे हो, इधर से इधर, इधर से इधर, उधर से इधर, ठीक है, उस डिटॉक्स को आप अब घर आके तो रोज रोज अनिमा नहीं दे सकते ना आप। एक बार शुद्धि आपकी हो गई, लेकिन वो टॉक्सिन फिर बॉडी में आएँगे, क्योंकि फिर वही खाना पीना शुरू कर दोगे आप। या तो आप सीख लो खाना पीना कि मैंने यही खाना पीना है। तो मैं आज आपको बता दूँ कि मीठा मैं नहीं खाता हूँ, बाहर का जंक फूड मैंने बिल्कुल बंद कर रखा है, हाथ भी नहीं लगाता हूँ बाहर के खाने को। फ्रूट सैलेड ज़रूर खाता हूँ और वो मेरी ज़्यादा होती है, हाई फाइबर में वही होता है फ्रूट सैलेड और सीरियल्स वगैरह। और शुगर मेरी बंद है, वीट मेरा कम से कम है। तो वाइट कलर की जितनी भी चीज़ें होती हैं, दूध मेरा सिर्फ चाय में थोड़ा बहुत डलता है, एक कप ब्लैक कॉफ़ी भी मैं रोज़ पीता हूँ। ब्लैक कॉफ़ी बहुत अच्छी होती है पूरी बॉडी के लिए। और वेट लॉस भी होता है। तो लेकिन मैं वेट लॉस के लिए नहीं पीता हूँ, जस्ट एज ए मुझे अच्छी लगती है ब्लैक कॉफ़ी, तो मैं सिर्फ एक कप, आधा कप ही कह लो आप, बहुत हल्की सी बना के पीता हूँ जिससे नींद की प्रॉब्लम ना हो। तो आज मैं आपको सिर्फ यही बताने आया था कि ये गुड न्यूज़ मेरी बॉडी के लिए अगर गुड न्यूज़ है, मेरी हेल्थ के लिए, तो मेरे लिए वो सबसे बड़ी गुड न्यूज़ है। और आपको भी बोलूँगा कि हेल्थ है तो सब कुछ है। और ये अगर आप चाहते हो अपनी बॉडी का शुद्धिकरण करना, डिटॉक्स करना, तो ये आपको हमेशा करना पड़ेगा, ये एक दिन का काम नहीं है। और फिर बोलूँगा कि बैलेंस डाइट लें, ठीक है, प्रोटीन भी ज़रूरी है, कार्ब भी ज़रूरी है, फैट भी ज़रूरी है। फैट, गुड फैट जो होता है वो ज़रूरी है थोड़ी मात्रा में, प्रोटीन बहुत ज़रूरी है। और अब वेज खाएं, नॉन वेज खाएं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जितना वेज खाएंगे उतना अच्छा। और नॉन वेज में मैं सिर्फ फ़िश खाता हूँ, चिकन बहुत रेयर, लेकिन फ़िश होती है मेरी हफ्ते में एक या दो बार मैं फ़िश ज़रूर खाता हूँ। तो ये मेरी डाइट है। और आप अगर वेजिटेरियन है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर बोलूँगा कि अब मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ कि ये वेगन डाइट है, डिप डाइट है या फ्रूट सैलेड पे रहो बस खाली, तो मैं उसको ठीक नहीं मानता हूँ, क्योंकि बॉडी में कुछ ऐसी कमियाँ हो जाती हैं जो हो सकता है आपको अच्छा लगता हो ये सब खा के बॉडी हल्की रहती है, फलाना ढिमका है, लेकिन लेटर ऑन कहीं ना कहीं आपकी बोन्स पर असर आ सकता है। अगर आप प्रॉपर आपके अंदर कैल्शियम नहीं जा रहा है, अगर आपके अंदर विटामिन डी नहीं है, अगर आपका बी ट्वेल्व की कमी है, तो फिर आगे चल के प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो एक बैलेंस डाइट लेनी बहुत ज़रूरी है और उसके साथ साथ उस डाइट को डाइजेस्ट करने के लिए वॉक बहुत ज़रूरी है, एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है और दिमाग को शांत के लिए भी वॉक बहुत अच्छी, मेडिटेशन ज़रूर करें। Thank you very much. ये थी आज की गुड न्यूज़ जो मेरे लिए थी और आपके लिए भी बन सकती है ये गुड न्यूज़। शुक्रिया। बाय।